क्या गाइज़ आपकी भी स्किन मेरी स्किन की तरह डल हो गई है? मेरी स्किन तो देखिए काफ़ी ज़्यादा डल हो गया, आप देख सकते हैं काफ़ी मतलब डल हो गई मेरी स्किन। और जैसे ही मौसम बदलता है मेरी स्किन डल हो जाती है गाइज़। तो इससे छुटकारा मैं कैसे पाऊँगी और कैसे इससे छुटकारा आप लोग पा सकते हैं अगर आपकी भी स्किन मेरी तरह हो गई है, ब्राइटन अप नहीं हो रही है, स्किन डल हो गई है और काफ़ी सारे मतलब डार्क स्पॉट वगैरह भी हो गए, तो कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं और आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। तो hello everyone, welcome back to my YouTube channel glam with mouli. आज मैं फिर से अगेन आपके साथ नई वीडियो के साथ आई हूँ और आज का वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए, क्योंकि आज मैं अगेन आपके साथ एक प्रोडक्ट का रिव्यू प्लस आपकी स्किन केयर रिलेटेड वीडियो है। आप मेरी स्किन देख सकते हैं, मेरी स्किन कितनी ज़्यादा डल हो गई है, ग्लो बिल्कुल भी नहीं है। तो हम कैसे इस चीज़ को वापस ला सकते हैं कि हमारी स्किन ग्लो करे और अच्छे से हमारी स्किन ब्राइटन अप हो जाए, तो उस पर आज वीडियो है। और ये प्रोडक्ट जिस पर मैं वीडियो कर रही हूँ, इस प्रोडक्ट पर, इसी ब्रांड के facial पर आज वीडियो होगा। और facial का वीडियो मैं पहले भी कर चुकी हूँ गाइज, काफ़ी प्यार मिला आप लोगों का मुझे, तो अगेन मैं इसी प्रोडक्ट का facial करने वाली हूँ। पर आज का facial काफ़ी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको अपनी आप अपनी स्किन को कैसे ब्राइटन अप कर सकते हैं, लाइटन अप कर सकते हैं, उस पर करने वाली हूँ। तो चलिए टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आगे चलते हैं, देखते हैं कि कैसे करेंगे हम facial घर पर ही।
तो चलिए गाइस, सबसे पहले आप प्रोडक्ट देख लीजिए। ये है OSHEA का herbal lightening and brightening facial kit, glow like parlour, और ये ऑल स्किन टाइप facial है गाइस। आप देख सकते हैं ये है paraben free, silicone free and mineral oil free product है। और इस पे सब कुछ इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि इसमें क्या-क्या है। और इस पर ये आपका सिक्स स्टेप facial है, आप देख सकते हैं इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है। इसमें पैक पर सब मेंशन किया गया है। और इस ये वन टाइम यूज़ facial है गाइस, आप इजीली इसे वन टाइम यूज़ कर सकते हैं। और इस पर आप इसका प्राइस भी देख सकते हैं, हाँ, इसका प्राइस है दो सौ पच्चीस रुपये, टू टू फाइव इसका प्राइस रखा है इस इन्होंने। और गाइस आप अब इसके स्टेप देख सकते हैं, इसमें आपको स्टेप मिलेंगे सिक्स स्टेप। सबसे पहले आपको एक क्लींजर मिलेगा और उसके बाद आपको एक स्क्रब और फिर है massage gel, massage cream, face pack and serum. ये हमारे सिक्स स्टेप facial है, है और इजीली मैं देखिए facial घर पे ही कर
आपने देख ही लिया है कि facial है कौन सा, हमारा OSHEA का हमारा light and brighten facial kit है, जो स्टार्टिंग में मैंने आपको पूरा दिखा दिया है कि क्या facial हमारा है, उस पर क्या क्या प्रोडक्ट है, प्राइस क्या है, आप मैंने सब कुछ उसमें आपको दिखाया है। अगर आप इसमें जानना चाहते हैं क्या क्या प्रोडक्ट रखे हुए हैं तो आपको उस स्क्रीन को स्टॉप कीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप उसका और उस पर देख सकते हैं। सिक्स स्टेप facial होने वाला है आज का, तो फटाफट से हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आप मेरी स्किन देख सकते हैं। वैसे मैंने कोई मेकअप यूज़ नहीं किया। और सबसे पहले जब भी आप facial कर अपने हेयर को अच्छे से सिक्योर कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं अपने हेयर को सिक्योर करूँगी।
तो चलिए गाइज़ अब हम अपना facial स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमारा स्टेप वन डीप क्लींजर है गाइज़, ये एक क्लींजिंग है, अच्छे से आपके फेस को क्लीन कर देता है, क्लींस करेगा आपके पोर्स को deeply to unclog it, remove कर देगा डर्ट को। मेकअप अगर आपने मेकअप वगैरह थोड़ा बहुत लगाया है तो वो भी निकाल देगा, ठीक है। रिमूव कर देगा आपके डेड सेल्स को फ्रॉम द स्किन. तो अच्छे से आपको इससे मसाज करने का है। देखिए फर्स्ट स्टेप बहुत माइल्ड सा स्टेप था ये हमारा, और काफ़ी अच्छे से इसने हमारी स्किन को क्लीन किया। मुझे काफ़ी अच्छा लगा, फ्रेगरेंस काफ़ी अच्छी थी और काफ़ी अच्छे से इसने मेरे फेस को क्लीन किया। तो देखिए गाइस, facial में क्या होता है, हमारा जो मेन काम होता है वो होता है हमारा सारा जो मेन है वो हमारी मसाजिंग का होता है। तो आप जब भी facial करें आप मसाज काफ़ी अच्छे से कीजिएगा। अगर आपने मसाज अच्छे से नहीं की तो आपका facial अच्छा नहीं होगा। आप देखिए स्टेप बाय स्टेप मैंने पूरा इस वाली वीडियो में बताया है और कैसे आप एक अच्छा parlour वाला ग्लो घर पर ही ला सकते हैं। और इसमें अगर मैं बात करूँ इन्होंने क्या-क्या प्रोडक्ट रखे, तो इसमें एलोवेरा था और लेकोराइज एक्सट्रैक्ट्स थे और अच्छे से अपने इसकी स्किन को ब्राइटन करता है ये। इसके बाद अब हमारा सेकंड स्टेप है स्क्रब। स्क्रब्स, स्क्रब को आपको गैस करना क्या है, अच्छे से आपको स्किन को एक्सफोलिएट तो करता ही करता है। इसमें भी इन्होंने देखिए एलोवेरा रखा है, आंवला का एक्सट्रैक्ट्स है और नरिश करेगा आपकी स्किन को अच्छे से। ये आपको इसको अप्लाई करना है पूरे वेट फेस पर and neck and gentle massage करने हैं सर्कल मोशन में। और काफ़ी अच्छे से आपके इसमें क्या होता है कि आपके जो भी डल्स, डल डेड सेल्स होती है, ब्लैक हेड्स होते हैं, उनको रिमूव कर देता है, वाइट हेड्स वगैरह को, और अच्छे से आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको भी इम्प्रूव करता है। इससे ही आपकी स्किन में ग्लो आता है गाइस। जब भी हम facial करते हैं तो आपको अच्छे से थोड़ा टाइम देना होता है अपने फेस को और आपको फेस को रिलैक्स करवाना होता है आपको, तो आपको अच्छे से स्क्रब वाला पार्ट करना है कि जो भी आपकी स्किन में वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स वगैरह हो वो ईजिली रिमूव हो पाए। तो गाइस देखिए अब जब भी मैं facial करती हूँ तो मैं कोई भी स्टीम वगैरह नहीं लेती। नॉर्मली अच्छे से अगर आप स्क्रबिंग करेंगे तो white heads black heads easily remove हो जाते हैं। मेरे तो देखिए ईजिली रिमूव होते हैं। और अगर बहुत ज़्यादा आपको वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स की दिक्कत है तो आप स्टीम लेकर इस वाले स्टेप को कीजिए, फिर और अच्छा आपको रिजल्ट मिल जाएगा। मुझको इतनी दिक्कत नहीं होती तो मैं खाली स्क्रब करती हूँ और उससे ही मेरे white heads black heads remove हो जाते हैं। और अब देखिए सेकंड स्टेप करने के बाद कितना ज़्यादा ग्लो मेरे फेस पर आपको देख, देख पा रहे होंगे। अब स्टेप थ्री है हमारा मसाज जेल और मसाज जेल लेकर हम अपने फेस पर अप्लाई करेंगे पूरे फेस और नेक पर। इससे आपको जेंटल मसाज करनी है टू से फाइव मिनट्स। और जब भी आप मसाज करें तो अपने फिंगर की हेल्प से कीजिएगा, हथेलियों का यूज़ मत कीजिएगा गाइज़, क्योंकि फिंगर से ही हमें मसाज करनी होती है। और अच्छे से मैं मसाज करूँगी। टाइमिंग मैंने आपको बता दी है कि कितनी देर तक आपको अपने फेस पर मसाज करनी है। और इसमें ये इम्प्रूव कर देता है आपकी स्किन की क्वालिटी को और अच्छे से आपकी स्किन में मतलब आपको इसको करना क्या है, इसमें आपको कोई रोज़ वाटर या वाटर ऐड नहीं करना। नॉर्मल आप इससे मसाज कीजिए और ये आपकी स्किन में अच्छे से पेनिट्रेट हो जाना चाहिए, मतलब स्किन पर ही आपको इसे ड्राई कर देना है बिल्कुल। और इसको हम रिमूव नहीं करेंगे गाइस, कोई मैं इसके बाद वाटर से भी फेस को नहीं क्लीन करने वाली, इसे फेस पर ही रखना है। और अच्छे रिज़ल्ट के लिए आपको ये करना है, नहीं तो आप इसे रिमूव कर सकते हैं, वैसे मैं नहीं करती हूँ। और आप लास्ट में देखिएगा कितना अच्छा आपको रिज़ल्ट देखने मिलेगा। और मैं इसी को अपने फेस पर ड्राई कर दूँगी अच्छे से। तो देख सकते हैं आप मैं किस तरीके से मसाज कर रही हूँ, आप भी इसी तरीके से कीजिए। बिल्कुल आपको parlour वाला ग्लो मिलेगा, बिल्कुल आप कह पाएंगे घर, अपने घर में या गेस्ट वगैरह को कि मैंने parlour से facial कराया है। अब स्टेप फोर की तरफ चलते हैं, जो है हमारा मेन स्टेप है, हमारा massage cream. Step four massage cream है हमारी गाइस। और इसमें तो आपको करना क्या है, ये सबसे ज़्यादा टाइम ले देने वाला स्टेप होता है हमारा। और में आप दो या पाँच मिनट देते हैं, इसमें आपको दस से पंद्रह मिनट देना है पूरा। आपको इसमें क्या करना है, मैंने इसको देखिए मसाज जो जेल यूज़ किया था उसी के ऊपर मैंने इसे अप्लाई किया है। आप चाहे तो इसके अंदर सीरम की कुछ ड्रॉप्स भी मिक्स कर सकते हैं, पर मैंने नहीं की थी यहाँ पर क्योंकि मैं जेल के साथ इसे यूज़ कर रही थी। और अच्छे से आपको इससे मसाज देनी है। दस से पंद्रह मिनट की इन्होंने टाइमिंग इस पर भी मेंशन की थी और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है कि मसाज क्रीम का स्टेप सबसे इम्पोर्टेंट होता है, सबसे ज़्यादा टाइम आपको उसी को ही देना होता है। ये क्योंकि अच्छे से ना आपकी स्किन को देखिए नरिश करने का काम करेगी, क्योंकि इसमें विटामिन ई है और अच्छे से आपकी स्किन नरिश हो पाएगी, इम्प्रूव करेगा ब्लड सर्कुलेशन को, स्किन के कॉम्प्लेक्स को एंड सेल सेल करेगा आपकी स्किन के और रेडियंस ग्लो देगा, आपकी स्किन को लाइटन करेगा। तो अच्छे से आपको स्टेप फोर मसाज क्रीम को टाइम देना ही देना है। अब स्टेप फाइव की तरफ चलते हैं, जो है हमारा फेस मास्क। अच्छे से एक इवन लेयर आप अप्लाई कीजिए, बहुत ज़्यादा थिक लेयर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, इवन से एक लेयर लगाइए। इससे क्या होता है गाइस, जो भी हमारे facial से पोर्स जो ओपन हो जाते हैं वो इससे क्लॉक हो जाएंगे वापस। क्योंकि देखिए जब भी हम अपने फेस पर कोई भी ऐसा क्लीन अप या facial करते हैं तो उसके बाद हमारे ओपन पोर्स हो पोर्स जो है वो ओपन हो जाते हैं कि वो अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। फिर उसके बाद हमें उन्हें क्लॉक करना होता है। तो इसलिए हमें जब भी आप चाहे क्लीन अप कीजिए चाहे facial कीजिए, इसके बाद फेस पैक या फेस मास्क आपको लगाना ही लगाना है। और अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है कि क्या लगाना है तो आप नॉर्मल फेस पैक घर में भी बना सकते हैं। मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस पर भी बना के दूंगी कि आप किस तरीके से घर पर ये कोई अच्छा फेस पैक बनाकर फेस पर लगा सकते हैं। तो अच्छे से मैंने देखिए एक इवन लेयर बना ली थी और मैं इसे ड्राई होने दूंगी। अब अच्छे से ड्राई हो गया है, मैं फेस को वॉश कर लूँगी और अपने फेस पर ग्लो देखते देखिए कितना अच्छा ग्लो अभी आ गया है। और अब लास्ट हमारा जो स्टेप है वो है हमारा सीरम। अब हम सीरम को लेकर अपने फेस पर, इसमें आपको कितनी कुछ बूंदें लेनी है, फाइव अप्लाई करनी है, five drops of the serum on your face. Tap tap करना है आपको और फिंगर टिप्स से जेंटल इसको ऑब्जॉर्व करना है अपने फेस पर। एक फुल्ली मतलब इवन लेयर आपको कर देनी है और बहुत अच्छा मुझे सीरम लगा, अच्छे से स्किन में ऑब्जॉर्व हो गया था।
तो गाइस देखिए इसी के साथ हमारा facial कंप्लीट हो गया और आप मेरे फेस पर ग्लो देख सकते हैं कितना अच्छा मेरे फेस पर ग्लो आ रहा है। तो हर बार की तरह जैसे फर्स्ट वीडियो मैंने जब इस facial की की थी ओशिया हर्बल की, तो काफ़ी अच्छा रिव्यू था उसका और अच्छा रिव्यू आप लोगों से भी मुझे मिला, उस पर काफ़ी अच्छे व्यूज़ आए गाइज। और अभी भी मुझे एक उम्मीद है इस वाली वीडियो से, क्योंकि आप मेरे फेस पर देख सकते हैं कितना प्यारा एक अच्छा ग्लो आ गया। स्टार्टिंग में अपनी मेरी स्किन देखी थी, बिल्कुल भी मेरी स्किन पे ग्लो नहीं था। इंस्टेंट मैं कहूँ तो ये आपको ग्लो देगा ये वाला facial. आप इजीली इस वीडियो के थ्रू आप घर पर facial कर पाएंगे step by step. Six step facial है गाइज ये, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। आप स्टेप बाय स्टेप देखिए, facial आप पूरा कंप्लीट कर पाएंगे और काफ़ी हेल्प होगी आपकी इस वीडियो से। अगर गाइस आपकी थोड़ी सी भी इस वीडियो से हेल्प होती है तो और लोगों को भी वीडियो शेयर कीजिएगा कि उन लोगों की भी हेल्प हो पाए और वो इस तरीके का एक नेचुरल ग्लो अपनी स्किन में ला पाए और उनकी भी स्किन एकदम ब्राइटन अप हो पाए, लाइटन अप हो पाए। तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप कुछ भी मुझसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। और एक क्वेश्चन बेसिक जो बहुत आता है गाइस कि किस स्किन पर हम इस facial को कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं कोई भी स्किन वाले इस facial को कर सकता है। उस पर क्लियरली मेंशन है, मेंशन किया था ऑल स्किन टाइप। तो ये वाला क्वेश्चन ना की मत कीजिएगा, कोई भी स्किन वाले से कर सकते हैं और सभी को इसी तरीके का ग्लो मिलेगा जैसा मुझे मिला है। मेरी स्किन काफ़ी अच्छी ग्लो कर रही है, मेरे को ये facial काफ़ी अच्छा लगता है। ओशिया हर्बल, एक तो हर्बल प्रोडक्ट होता है गाइस, कुछ भी हमारी स्किन को हार्म नहीं करता और कितना अच्छा ग्लो आया है। तो वीडियो हमारी देखिए पूरी कंप्लीट हो गई है और मैंने आपको बता दिया आपको क्या करना है, आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं गाइज, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा गाइज, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ जाता है। आप किसी भी यूट्यूबर की वीडियो देखते हैं गाइज और अगर वो वीडियो आपको पसंद आती है या उसकी उससे आपकी कुछ भी हेल्प होती है तो उस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा कि सभी यूट्यूबर्स का उससे मोटिवेशन बढ़ता है गाइज, और मोटिवेशन बढ़ता है तो वो और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे। मैं खुद आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। आप मुझे बताइए नेक्स्ट वीडियो किस पर करूँ। अगर आपको ये वाला facial अच्छा लगता है तो मुझे बताइएगा किस स्किन के फे, facial आपको देखना पसंद है, मैं उसी पर नेक्स्ट वीडियो कर दूंगी। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो मेरी वीडियो को ज़्यादा शेयर तो आपको करना ही है। और मेरे channel के नीचे ही आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उससे मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे तो अगली वीडियो की नोटिफिकेशन ईजिली आपके पास नहीं आ पाएगी। अगर आप चाहते हैं कि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए तो फटाफट से बेल आइकन को प्रेस कीजिए और मेरे channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.